नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S exam prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज की इस बड़ी खबर पे हम लोग चर्चा करेंगे all India services conduct rules के बारे में। जैसा कि आपको पता है, कर्नाटका स्टेट के अंदर दो ब्यूरोक्रेट्स के बीच में एक विवाद उत्पन्न हो गया है। दोनों ने ही जो सिविल सर्विसेज के कंडक्ट रूल्स होते हैं, जिनको हम लोग आचरण संबंधी नियमों के नाम से भी जानते हैं, उनका कहीं ना कहीं वॉयलेशन किया है। तो ये तो हो गया संदर्भ। अब हमारी परीक्षा की दृष्टि से जो इंपॉर्टेंट है वो है आचरण संबंधी नियम। ये एक्चुअली में होते क्या हैं? देखो, आपको पता है कि हमारे संविधान में जो राज्य है उसको एक कल्याणकारी राज्य का दर्जा मिला है, यानी कि एक वेलफेयर स्टेट का। अब एक तरफ होता है राज्य, एक तरफ होता है जो उसके नागरिक हैं, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में एक जो कड़ी का काम करते हैं वो होते हैं हमारे ब्यूरोक्रेट्स, यानी कि जिनको हम लोग बोलते हैं सिविल सेवक या सिविल सर्वेंट्स। अब बेसिकली जो भी राज्य है ये नियम बनाता है, कानून बनाता है, और ये जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं इन्हीं के माध्यम से इनको लागू करवाया जाता है। तो अगर जनता से जुड़ाव की बात करें तो सबसे ज्यादा जनता के कांटेक्ट में कौन रहता है? यही सिविल सर्वेंट, जिनको सिविल सेवक कहते हैं, और इनके नाम में ही आता है सिविल सेवक, यानी कि जनता के ये सेवक हैं। तो यदि ब्यूरोक्रेसी जो है वो अच्छी होती है तो राज्य जो है वो अपने शासन को अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से चला सकता है। परंतु यदि ब्यूरोक्रेसी में ही कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो जो गवर्नेंस होती है ना वो गुड की बजाय बैड साबित हो सकती है। चूंकि हम लोग सिविल सर्वेंट बनने का सपना देखते हैं, आप उसके लिए कड़ी मेहनत करते हो, बट हमको यह भी जानना जरूरी होता है कि जब IAS, IPS इन सब पोस्ट पे आप पहुंचोगे उसके बाद आपको कुछ नियम होते हैं जिनको फॉलो करना होता है। देखिए, इंग्लिश में कहावत है ना, जब बड़ी पावर आती है तो वो काफी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज के साथ आती है। तो इसको जो हमारे सिविल सर्वेंट्स हैं उनको बहुत अच्छे से फॉलो करना होता है। तो यहां पर हम लोग चर्चा करेंगे कि क्या ऐसे आचरण संबंधी नियम होते हैं जो एक सिविल सर्वेंट से अपेक्षा करी जाती है कि उसके अंदर होने चाहिए। यहां पर हम लोग बेसिकली बात करेंगे जो central civil services conduct rules 1964 के बारे में। तो देखो, थोड़ा सा मैं आपको इसका बैकग्राउंड के बारे में बताता हूं। यहां पर एक समिति का निर्माण करा गया था जिसका नाम था के संथानम समिति। इसको बेसिकली बनाया गया था किस तरीके से जो भ्रष्टाचार होता है ना, तो इसका विरोध किया जा सकता है, इसको हटाया कैसे जा सकता है। तो के संथानम समिति जो थी वो भ्रष्टाचार निरोध समिति थी। इन्होंने ही सिफारिश करी थी कि भाई देखिए, जो ये सिविल सर्वेंट्स होते हैं, जो ब्यूरोक्रेसी होती है, इसके लिए भी ना आचरण संबंधी कुछ नियम बनाने चाहिए, और इन्हीं की सिफारिश के आधार पर ये जो 1964 के लॉज हैं इनको बनाया गया। बेसिकली इसमें यह बताया गया है कि एक सिविल सर्वेंट जो होता है उसको किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, और व्यवहार जो है वो किसके प्रति, वो है जनता के प्रति, क्योंकि अल्टीमेटली आप हैं क्या, आप हैं सिविल सर्वेंट, जनता के सेवक।
तो जनता के प्रति आपका व्यवहार कैसा होना चाहिए, ये इस रूल बुक में लिखा हुआ है। अब एक मोटे मोटे तौर पे बात करूं तो सबसे इंपॉर्टेंट तो यहां पर आ जाएगा कि आपका डिवोशन कितना है अपनी ड्यूटी को लेके, कितने प्रतिबद्ध हैं आप, कोई भी एक सिविल सर्वेंट है वो कितना ज्यादा डेडिकेटेड है अपनी जॉब को लेके। सरकार बहुत सारे नियम बनाती है, जैसे एक हाल ही में आजकल चाइल्ड मैरिज की बहुत बात हो रही है, बाल विवाह की बात हो रही है, ठीक है, या हम शुरू से देखते आ रहे हैं दहेज प्रथा की बात हो रही है। तो जब सरकार इनको लेके नियम बनाती है, कोई पर्यावरण संबंधी नियम बनाती है, वन्य जीव को संरक्षण करने में नियम बनाती है, तो ये सारे नियमों को फॉलो किसको कराना होता है? ब्यूरोक्रेट को। तो ये जो सिविल सेवक होते हैं ये स्वयं भी इस नियम के अंतर्गत बंधे होते हैं, यानी कि अगर दहेज की बात हो रही है तो दहेज ना लेना, ना देना और ना ही उसके लिए प्रेरित करना। यहां पर अगर किसी वन्य जीव की बात हो रही है तो इनका भी यह कर्तव्य होता है कि उस वन्य जीव के संरक्षण में अपना योगदान दें। अब जब इन रूल्स की बात करते हैं तो इसमें रूल्स थर्ड है। थर्ड रूल हमारे लिए जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एवरी मेंबर ऑफ सर्विसेज, ठीक है, उसको ऑल टाइम साफ साफ लिखा हुआ है, हर समय ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन, ठीक है, ये जो प्रॉपर्टीज हैं, ये जो गुण हैं, ये उसमें होने चाहिए। अब देखो हम लोग जीएस का चौथा पेपर पढ़ते हैं तो उसमें हम लोग सिविल सेवकों की भूमिका के बारे में, उनके गुणों के बारे में पढ़ते हैं, तो यहां से भी इसको जान लेते हैं तो एक फैक्ट आपका एथिक्स पेपर से तैयार हो जाएगा। High ethical standards, integrity and honesty. एक सिविल सेवक से अपेक्षा करी जाती है कि उसने जो भी आदर्श हैं, ठीक है, उसका लेवल हमेशा हाई रहना चाहिए। किसी भी परिस्थिति में, चाहे परिस्थिति अनुकूल हो चाहे प्रतिकूल हो, उसको सत्यनिष्ठा और जो अखंडता होती है इसको किसी भी परिस्थिति में नहीं छोड़ना है। नॉर्मल परिस्थिति में तो हर व्यक्ति सच्चाई और ईमानदारी का साथ देता है, परंतु जब जो सर्कमस्टेंसेस होते हैं वो हमारे एकदम ऑपोजिट होते हैं, उस केस में भी इनको, इन सब वैल्यूज को नहीं मिस करना है। पॉलिटिकल न्यूट्रलिटी की बात होती है, यानी कि किसी भी पार्टी के या किसी भी राजनीतिक ग्रुप के आपको सपोर्ट में नहीं रहना है, आप न्यूट्रल रहने चाहिए, क्योंकि आपको जनता की सेवा करनी है। आप कोई भी बयान, कोई भी अपना लेख लिखते हैं, वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो किसी पार्टी के हित में दिखाई दे रहा है, क्योंकि इससे फिर पता लगता है कि भाई आप अपना हित वहां पर कहीं ना कहीं चाहते हैं। राजनीतिक आपको तटस्थता बनाए रखनी है, जो फेयरनेस की बात होती है या इंपार्शियलिटी की बात होती है तो ये आपको बरकरार रखनी है। यानी कि अगर इसको आप समझो तो आर्टिकल चौदह क्या कहता है, भाई सब लोग समान है, विधि के समक्ष समता, तो बेसिकली ये भी यही चीज कहता है, इंपार्शियलिटी, यानी कि आपको किसी के साथ भेदभाव नहीं करना है। भले ही कोई अमीर व्यक्ति आपके पास कोई काम के लिए आता है या कोई गरीब व्यक्ति आता है, तो दोनों को ही आपको इक्वल तरीके से ट्रीट करना है। आपकी जवाबदेही होनी चाहिए, पारदर्शिता होनी चाहिए आपके अंदर उस जनता के लिए जिसकी सेवा आप कर रहे हो। जैसे ही पब्लिक आपके पास आती है किसी काम के लिए तो आपको बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिव होना चाहिए, तुरंत प्रतिक्रिया उस काम के लिए देनी चाहिए। और स्पेशली जो वंचित वर्ग हमारे समाज में होते हैं, जो आपके पास आने तक उन्होंने कितनी कठिनाई सही होगी, तो उसके लिए तो यहां पर स्पेशली आपको ध्यान देना चाहिए। इसी तरीके से जो आपका बिहेवियर है वो बहुत अच्छा होना चाहिए जनता के लिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप रूड बिहेव कर रहे हो, आप स्ट्रिक्ट बिहेव करते हो तो जनता अपनी प्रॉब्लम्स आपसे डिस्कस करने में ही डर जाती है कि भाई इनके पास जाएंगे ये तो हमेशा गुस्साने लग जाते हैं, ये तो हमेशा ये करने लग जाते हैं, ये दस सवाल पूछने लग जाते हैं। तो ऐसा बिहेवियर नहीं होना चाहिए। इसी तरीके से जो ये कंडक्ट रूल्स होते हैं ना, इसमें जो सेक्शन कह लीजिए या रूल कह लीजिए, ये सेवन है। बेसिकली यहां पर क्या है कि जितनी भी ये सरकारी नीतियां होती हैं, ठीक है, तो इनको आप पब्लिक नहीं करना है आपको। ये नहीं कि आप आपने कोई लेख लिख दिया या आपने पब्लिक में ऐसी स्पीच दे दी कि उस पॉलिसी को आप पूरा ओपन कर दे रहे हो, तो एक कॉन्फिडेंशियलिटी की बात यहां पर होती है। यदि सरकार ने आपसे उस चीज को करने के लिए नहीं बोला है तो वो चीज वहां पर नहीं करनी चाहिए। अब इसी तरीके से एक सेक्शन यहां पर नाइन होता है, तो यहां पर अपेक्षा करी जाती है सरकारी कर्मचारी से या सिविल सेवकों से कि भाई जो भी आप अपना बयान दे रहे हैं वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई भी सरकारी नीति या पॉलिसी है ना उसको आप क्रिटिसाइज कर रहे हो। हालांकि क्रिटिसिज्म जो है वो लोकतंत्र का एक हिस्सा होता है, परंतु इससे क्या होता है, यदि आप उसको ज्यादा क्रिटिसिज्म उसका करेंगे तो हो सकता है कि जनता का ना सरकार के प्रति जो भरोसा है वो उठ सकता है। बट हालांकि यहां पर अभी हम लोग दो केसेस के बारे में चर्चा करेंगे तो ये पॉइंट आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। संविधान की जो हमारी प्रियम्बल होती है उसमें भी आपको पता है बहुत सारे आदर्शों की बात करी जा रही है, सत्यनिष्ठा की, भाईचारे की, बंधुत्व की, धर्मनिरपेक्षता की। तो ये सारे जो आदर्श हैं ये एक सिविल सेवकों को मानने हैं। उनके आचरण में ही राजनीतिक निष्पक्षता होनी चाहिए, जैसा कि हम लोगों ने सेक्शन थ्री में देखा। हमेशा उनका प्राइमरी फोकस किस पे होना चाहिए, लोगों की बेहतरी पे। कोई भी व्यक्ति उनके पास किसी भी प्रॉब्लम के लिए आता है तो सबसे पहला उसका मोटिव होना चाहिए इस व्यक्ति की प्रॉब्लम सॉल्व हो, निष्पक्ष रूप से का, काम करें, जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, वर्ण के आधार पर, जन्म स्थान, लिंग, इन किसी बेसिस पे किसी भी व्यक्ति से किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करना है। निर्णय आप ले रहे हैं तो आपने ये निर्णय लिया है तो आपसे पूछा जा सकता है कि आपने ये निर्णय क्यों लिया और आप उसके अकाउंटेबल होंगे। जब भी कोई काम किसी सिविल सेवक को मिलता है करने के लिए तो उस केस में यहां पर जब भी फंडिंग की बात आती है या पैसे की बात आती है तो आपको यहां पर क्या करना है, यहां पर जो भी आप एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर कर रहे हो उसको आप किस तरीके से बचा सकते हो, अपव्यय आपको नहीं करना है। आपके डिपार्टमेंट में जितने भी आपसे नीचे जो भी लोग आते हैं, ठीक है, अब एक हायरार्की बनी होती है, यहां पर है, फिर इनसे ऊपर ये है, फिर इनसे ऊपर ये है, और आप ias हो या आईपीएस ऑफिसर हैं तो जाहिर सी बात है पूरी एक ट्री बना हुआ है आपके नीचे, तो आपको ना हर लेवल पर जाके उनके साथ सहयोग करना है, उनके साथ कम्युनिकेट करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई आपसे दो पोजीशन नीचे है तो उसको भी डर लगता है कि नहीं हम इनके पास जाएंगे तो हम किस तरीके से फेस करेंगे, ये तो हमसे इतने सीनियर है। नहीं, आपको आगे बढ़ के उनसे कम्युनिकेट करना है ताकि आपका जो कम्युनिकेशन गैप है ना वो मिनिमाइज हो सके यहां पर। अब देखो यहां पर मुद्दा आता है ना कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का। अब हमको पता है कि आर्टिकल 19 जो है वो भारत के प्रत्येक नागरिक को यह अधिकार देता है बोलने की, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तो क्या वही सेम स्वतंत्रता एक सिविल सेवक को भी मिलती है? देखिए हाल ही में हुआ क्या था ना कि तेलंगाना में एक ias ऑफिसर ने अपने पर्सनल अकाउंट से बिल्किस बानो का जो केस था उसमें जो वर्डिक्ट आया था तो उनके पक्ष में यहां पर अपनी जो भावनाएं थी वो व्यक्त कर दी थी उनका सपोर्ट करने के लिए।
तो यहाँ पर यह मुद्दा चर्चा में आ गया कि क्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में टोटल वही सारे राइट जो एक आम नागरिक को मिले होते हैं वही एक सिविल सेवक के पास भी होते हैं, या सिविल सर्विसेज रूल्स इनके अगेंस्ट में कुछ कहता है। तो यहाँ पर यह समझना बहुत जरूरी होता है। तो दो केस में मैं आपकी नजर डालूंगा। एक तो है लिपिका पॉल बनाम त्रिपुरा राज्य, बहुत इंपॉर्टेंट केस है। इसमें देखिए साफ-साफ यहां पर त्रिपुरा हाईकोर्ट ने बोला था कि भाई देखिए सरकारी जो कर्मचारी होते हैं या सिविल सेवक होते हैं तो ये कोई भाषण देते हैं या कोई भी अपनी अभिव्यक्ति करते हैं तो उनको ना सीमित नहीं करना चाहिए, उनको कंट्रोल नहीं करना चाहिए उनके अभिव्यक्ति से। बट यदि राज्य का जो विधानमंडल है, ठीक है, तो वो यदि कोई ऐसा विधि या नियम बनाता है, अगर वो उसको ओवरराइड करने का प्रयास करते हैं तो यहां पर उनको इस अधिकार से सीमित करा जा सकता है। इसी में आप देखोगे केरला हाईकोर्ट का भी एक निर्णय था जिसमें देखिए इतना अच्छा स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि कोई भी एक व्यक्ति, ठीक है, कोई भी एक व्यक्ति है, अब वो एक सरकारी कर्मचारी है, केवल इस वजह से उसको अपने विचार व्यक्त करने से नहीं रोका जा सकता। तो इसका मतलब जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है ये जो भी सिविल सेवक होते हैं, सरकारी कर्मचारी होते हैं, उनको मिला होता है। बट यदि उस राज्य के अंदर या जो भी विधानमंडल होते हैं उन्होंने कोई ऐसा लॉ बना रखा है कि उस चीज के अगेंस्ट आपको नहीं जाना होता है, तो उस कोड ऑफ कंडक्ट को मानना यहां पर बाध्यता होती है। जैसे यहां पर है कि किसी सिविल सेवक को ट्वीट करने का अधिकार है, ठीक है, तो वो अपनी अभिव्यक्ति कर रहा है, परंतु वही चीज आ जाएगी, इसको मैं जोड़ दूंगा कि भाई जिस तरीके से लिखा हुआ है कि आप सरकार के नीतियों की आलोचना यदि करते हैं, आलोचना करना ठीक है, बट एक लेवल से ऊपर यदि आप आलोचना करते हैं, वो आलोचना ऐसी होनी चाहिए कि वो राजनीतिक रूप से एकदम निष्पक्ष होनी चाहिए, वरना क्या होगा कि जनता का, वही मैंने बात करी कि जो ट्रस्ट होता है गवर्नमेंट से वो उठने लग जाता है। तो ये कहीं ना कहीं राज्य के अंदर एक राजनीतिक जो अस्थिरता होती है, इंस्टेबिलिटी होती है, इसका माहौल उत्पन्न कर देती है। और आपको ये सब चीजें तो ध्यान में रखनी है जो नाइनटीन, आर्टिकल 19 के रिस्ट्रिक्शन है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, स्वास्थ्य, नैतिकता, इन सब चीजों का तो ध्यान रखना ही होता है। अब देखिए ये सारी चीजें जो थी, जैसे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की जब हम लोग बात करते हैं तो ये सब चला आ रहा था ब्रिटिश काल से ही। तो ब्रिटिश जब यहां पर थे तो वो तो एक तरीके की तानाशाही थी, तो वहां पर वो लोग बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि कोई भी व्यक्ति उनकी नीतियों के अगेंस्ट कोई बात कर पाए। परंतु यहां पर देखिए लिपिका पॉल वाले केस में, केरला हाईकोर्ट वाले केस में कोर्ट का जो निर्णय है वो साफ ये दर्शाता है कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है और लोकतंत्र में अभिव्यक्ति की आजादी तो एक उसका, जिसको बोलते हैं कि ना बेसिक स्ट्रक्चर है उसका, तो वो नहीं छीना जा सकता। हाँ, बट कुछ सर्कमटेंसेस ऐसे होते हैं जहां पर इसको कंट्रोल किया जा सकता है। चलिए अब यहाँ पर चूंकि मौलिक अधिकारों की बात चली तो आपसे दो केसेस मैं यहाँ पे पूछता हूँ, आपको पता है कि ये केस कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गोलकनाथ वर्सेस पंजाब राज्य और केशवानंद भारती वर्सेस केरला राज्य। मेरे को बताइए इन दोनों केसेस में अलग-अलग निर्णय आया क्या था, ये दोनों केसेस किस एक केस से संबंधित है जिसमें अलग-अलग निर्णय आया, कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आज के सेशन में बस इतना ही रखते हैं। मैं उम्मीद करता हूं जो मैंने आपको चीजें टू द पॉइंट बताने का प्रयास किया है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा आज की बिग न्यूज आपको कैसी लगी। आपसे मुलाकात होगी बिग न्यूज के अगले सेशन में एक नए बर्निंग टॉपिक के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।